Hello everyone, very good morning all of you. I hope you all are happy and healthy. So friends, मैंने स्टार्ट करी है एनसीईआरटी की ज्योग्राफी की सीरीज़, जिसमें क्लास एट के सारे वीडियो करा चुका हूँ। आज हम करेंगे चैप्टर नंबर वन क्लास नाइन का ज्योग्राफी का, जिसका नाम है India size and location. <clears throat> तो फ्रेंड्स, सबसे पहले हम इस चैप्टर को स्टार्ट करेंगे। उससे पहले हमें इंडिया इंडिया के जो मैप है उसकी location और उसकी डायरेक्शन और उसके साइज़ के बारे में पता होना ज़रूरी है। तो फ्रेंड्स, जो हमारा जो हमारा वर्ल्ड है वो टू इक्वल पार्ट में बटा एक लाइन है, इसको बोलते हैं zero degree zero degree line, इसको बोलते हैं इक्वेटर। कौन सी लाइन है? इक्वेटर। ठीक है फ्रेंड्स, तो ये नॉर्दर्न हेमिस्फीयर में और साउदर्न हेमिस्फीयर में टू इक्वल पार्ट में डिवाइड करती है ये वाली लाइन। तो इंडिया की जो location है, इंडिया की location वो पड़ती है नॉर्दर्न हेमिस्फीयर में, कौन से? उत्तरी ध्रुव में पड़ती है। इसी तरह से इंडिया की जो location है, एक तो नॉर्दर्न हेमिस्फीयर में पड़ गई, अब ये वाला हो गया वेस्ट, ईस्ट, और ये वाला हो गया वेस्ट, तो इधर की तरफ ईस्टर्न हेमिस्फीयर में पड़ता है। तो इंडिया कौन से हेमिस्फीयर में पड़ता है? नॉर्दर्न हेमिस्फीयर में और ईस्टर्न हेमिस्फीयर में। ये बात आपको ध्यान रखनी है सबसे पहले, उत्तरी ध्रुव में और पूर्वी ध्रुव में पड़ता है हमारा देश इंडिया। अभी इसमें हाल फिलहाल में जो इसकी स्टेट है वो टोटल स्टेट कितने इंडिया में? तो स्टेट है इसमें twenty eight state, twenty eight state हो गए है। और यूटी कितने हैं? यूटी यूनियन टेरिटरी, ये हो गए आपके टोटल एट यूनियन टेरिटरी। तो फ्रेंड्स, सबसे पहले हम यूटी को देखते हैं कौन कौन से यूटी है। ठीक है फ्रेंड्स, यूटी सबसे पहले है दिल्ली, कैपिटल है ये रही दिल्ली, कैपिटल दिल्ली ये रही। उसके बाद जम्मू कश्मीर और लद्दाख, ये दो नए यूटी हैं, सबसे नए नए यूटी हैं ये। ठीक है, जम्मू कश्मीर और लद्दाख। जम्मू कश्मीर से आर्टिकल 370 को रिवॉक करा गया था और उसके बाद इसको यूटी बनाया गया था। इस उसके नीचे आते हैं चंडीगढ़ हो गया हमारा, चंडीगढ़ ये रहा। ठीक है, पंजाब और हरियाणा की कैपिटल है। तो चार यूटी तो ऊपर ही ऊपर यहीं यहीं पे हो गए इंडिया के। ठीक है, ये ऐसे ध्यान रखना हमको। फिर दादर एंड दमन एंड दीव और Dadra and Nagar Haveli, Daman and Diu and Dadra and Nagar Haveli, ये दोनों अलग अलग थी पहले, अब इन दोनों को मर्ज कर दिया हमने। ठीक है, 26 आप डेट लिख सकते हो, 26 जनवरी 2020 को। ठीक है, हमने इन दोनों को मर्ज कर कर एक ही बना दिया है और दोनों की कैपिटल है दमन। दमन और दीव और दादरा नगर हवेली को एक करके अब एक कर दिया है, दो पहले दोनों अलग अलग थे और इनकी कैपिटल है दमन। ठीक है फ्रेंड्स, अब उसके बाद है एक पुडुचेरी ये रहा, एक अंडमान निकोबार आइलैंड और एक लक्षद्वीप। तो टोटल एट यूटी है इंडिया में। इतना क्लियर है, यूटी का सबको क्लियर हो गया, ठीक है। अब स्टेट, टोटल स्टेट कितने हैं? स्टेट है हमारे पास इंडिया में। सबसे ऊपर देखते हैं हिमाचल प्रदेश, हिमाचल प्रदेश कैपिटल शिमला, सेबों के लिए फेमस है। पंजाब और हरियाणा, इन दोनों की कैपिटल एक है, कॉमन कैपिटल है। फिर उत्तराखंड देहरादून कैपिटल है। यूपी अकॉर्डिंग टू पॉपुलेशन सबसे बड़ा है, कैपिटल है लखनऊ। फिर राजस्थान है, राजस्थान की कैपिटल है जयपुर, मीन राजाओं का स्थान राजस्थान। गुजरात, गुजरात की कैपिटल है गांधीनगर, ठीक है फ्रेंड्स। उसके नीचे आते हैं हम महाराष्ट्र, महाराष्ट्र की कैपिटल है मुंबई, मायानगरी। फिर बीच में है एमपी मध्य प्रदेश, भोपाल, सेंटर में है बिल्कुल, इसलिए बच्चों इसको मध्य प्रदेश कहा जाता है, बिल्कुल सेंटर में, ठीक है। राजस्थान राजाओं का स्थान। फिर मध्य प्रदेश से कटकर एक राज्य बना था, इसका नाम है छत्तीसगढ़, ठीक है। छत्तीसगढ़ से नीचे आते हैं तो उड़ीसा है साइड में, उड़ीसा की कैपिटल है भुवनेश्वर। अब साउथ इंडिया की तरफ चलते हैं। सबसे नीचे तमिलनाडु, तमिलनाडु की कैपिटल है चेन्नई, चेन्नई। फिर केरला, केरला की कैपिटल है तिरुवनंत, तिरुवनंतपुरम, तिरुवनंतपुरम ये, ठीक है, तिरुवनंतपुरम। कर्नाटक की कैपिटल है बेंगलुरु, IT IT state भी बोलते हैं इसको, IT city, information and technology. Andhra Pradesh capital है अमरावती। तेलंगाना सबसे नया राज्य भारत का, कैपिटल है हैदराबाद, ठीक है फ्रेंड्स। साउथ इंडिया किस लिए फेमस है? मसालों के लिए फेमस है। इंडिया के 80% मसाले यहीं पे होते हैं, स्पाइसेस। बिहार, बिहार की कैपिटल है पटना। बिहार झारखंड, झारखंड की कैपिटल है रांची। बिहार से कटकर झारखंड बना था, मध्य प्रदेश से कटकर क्या बना था? छत्तीसगढ़, ठीक है। इतने क्लियर हो गए ये वाले। अब हम करेंगे नॉर्थ ईस्ट में कौन कौन से हैं। तो नॉर्थ ईस्ट में आपके हैं, एक तो अरुणाचल प्रदेश है, ठीक है, कैपिटल है Itanagar, Nagaland capital Kohima, Manipur capital है इम्फाल, मिजोरम कैपिटल है आइजोल, ठीक है, त्रिपुरा अगरतला, मेघालय की कैपिटल शिलोंग, और असम सबसे असम बीचों बीच में है, सबसे ज़्यादा राज्यों से बाउंड्री शेयर करता है। असम की कैपिटल है दिसपुर। और ऊपर की तरफ यहाँ पे क्या है? सिक्किम, सिक्किम की कैपिटल क्या है? गंगटोक। और ये जो ये वाले हैं ना, ये सारे वाले, ये सेवन सिस्टर के नाम से फेमस है, ये सेवन सिस्टर के नाम से, ठीक है। नॉर्थ ईस्ट स्टेट है ये, नॉर्थ ईस्ट स्टेट, उत्तर पूर्वी राज्य। इतना क्लियर हो गया फ्रेंड्स हमको। अब इंडिया के।